जै जिवदानी, सहरकारक्रम से मैं कामीनिखना आप सभी समझदार रश्कों के आगे एक बार फिर साफ़ताइक राशी फल का ब्योरा लेकर हाजिर हूँ इस साफ़ताइक राशी पल का ब्योरा तारिक 30 जनवरी 2023 से लेकर तारिक 5 परवरी 2023 सक्का है इस सब्ता में जो मुक्य घटना होने वाली है वो ये है कि शनी अस्तो हो रहे हैं अभी शनी 17 जनवरी को कुमराशी में प्रविश कर चुके थे लेकिन अभी उन्होंने गती पकड़ी नहीं कारिय के लिए स्वराशी में तभी वो अस्तो होने की खबर आई हाला कören शुक्र ऋ उनको सपोर्ट करने हैं शुक्र साथ में हैं तो चलिए जानते हैं मेर के मीर राशी पर शनी के हष्थों होने का क्या प्रव्हव बढ़ा मेर्श राशी शनी आपके लाभभाव में बैटें और लाबभाव के स्वामी है तो पैसा दे रहते पैसा आने में थोड़ी कमी हो सकती है कारियों की गती धिमी हो सकती है लेकिन नहीं आएगा पैसा ऐसा नहीं होगा विवाहिक जीवन का सपोर्ट रहेगा परिवार के सपोर्ट से कुछ न कुछ काम बनता रहेगा मित्त उन्राशि माइंड फ्रेज रहेगा और माइंड फ्रेश रहने के कारण डिसिजन सही होंगे आपके विदेश रिलेटेड काम बनते रहेगे और आपके कुछ ऐसे काम जिसमें आपका भागत साथ देगा तो ऑफर्स जो नह नह आ रहे थे वो नह नह बाफर्स फली ब मिलेगा हला कि शणी अस्तों होंगे तो आपको कुछ नहों कुछ कारियो में गती जो है ठंडी होती नजराएगी कर कराशी शणी अस्तं में बैठ डबीज में तबियत अच्छी कर रहे थे क् Y तो होने के कारण आपको थोड़ा बहुत शितिलता मैसूस होगी तवियत के अंदर अपने कोई भी कमी के लिए आप exercise योग meditation प्राणायाम करते रहें विवाहित जीवन और website जीवन के पार्टनर से फिर भी आपको सपोर्ट मिलेगा और कारियों के लिए आश्वस्त रहें क्य रखाता था आपको कई सारे काम करवा रहा था लेकिन आपके शनी के अस्तों होने के कारण आपके कुछ ऐसे काम जिसमें लोन्स वगरा शामिर ते गती स्लो हो जाएगी और आपके कई सारे ऐसे काम जिसमें आर्ट और मीडिया समाहित हैं तो वो काम आपके गती फिर भी प पढ़ रहते हैं और शुक्र शर्ष्ट में यह बहुत अची सिती नहीं होती क्योंकि शुक्र कालकुरुष की कुंडली के हिसाब से शर्ष्ट में नीच के माने जाते हैं फिर भी आपको कई सारे लाब भागभाव की वज़ा से होते रहेंगे छिपट लाब बच्चों के होते रहेंगे तव्यत समालिये अपनी और उसके लिए आपको अभी डिसिजन्स आपके सही नजर आते हैं उस पर अडिक रहें शनी अस्त होने से थोड़ा सा माइंड लेजी या शितिल हो सकता है बच्चों की व्यस्तिति रह सकती है लेकिन इतनी घर आप से ती रही होगी आप मेडिटेशन एकसरसाइज योग प्रणायम करते रहें और शिवजी की आराधना करते रहें व्रिश्चिक राशी आपके चतुरत भाव के स्वामी शनी जो है वो अस्त हुए तो आपको घर परिवार में जो कमी नजर आएगी आपके रेनोवेशन या आपके यहलपर् प्रॉब्लम्स जो थोड़ा बहुत से अरुठाएंगे उसके लिए आपको सजग रहना पड़ेगा हाला कि चतुरत में शुक्र बहुत मजा नहीं देते फिर भी बुरा कोई असर नहीं देंगे और आपके कई सारी काम जो विवाही जीवन और विवसाइक जीवन के में दी में रहेंगे दनु राशी आपके लिए शनी जो है आपके पराकरम का स्वामी है और पराकरम में बैठा था हिम्मत होसला जागा था जुवान पर कंट्रोल आया था परिवार का सपोर्ट था लेकिन फिर भी आपको लाब होता रहेगा चिट-पुट और आपके लों पर आपके हिम्मत पर कॉन्फिडेंस पर असर तो पड़ेगा और यह असर जाता न पड़े इसलिए महाकाल महाकाली की आराधना करते रहें परिवार से फिर भी सपोर्ट रहेगा कारियों में उन्नती रहेगी और माइन के डिसिजन सही रहेंगे इसलिए बच्चों के और के व्यवसाय बढ़ते रहेंगे कुम्ब राशी लगन में शनी जो आपको confidence और हिम्मत देता है लेकिन साड़े साती भी है मकर राशी कुम्ब राशी और मीन राशी की बात करते हैं लगनों की मकर कुम्ब तो लगन के लिए बहुत अच्छा है और आपके विदेश related काम जो है फिर भी करवा रहा था शनी जो अब आप शितिलता पाएंगे हाला कि गर परिवार से रेलिटेट रेनुविशन वगरा दिमाग पर चाही हुई है काम और वेबसाय भी दिमाग पर चाहा हुआ है तो उसके लिए आपने रंतर कार्यारत रहेंगे गती थोड़ी धिमी हो सकत है लेकिन काम रुकेंगे नहीं मीन राशे द्वादश वाओं में बैठे शनी आपके जो प्रेम संबंद है उनकी स्थिति अच्छी करते हैं विदेश रेलेटेड काम अच्छे करते हैं खर्चों पर कंट्रोल करते हैं उनके अस्तोंने के वज़ए से विदेश रेलेटेड की कुमली के हिसाब से बली हो जाते हैं तबियत को समालना जरूरी है लेकिन डाइगनोज हो जाएंगे मैं कामी निखना बता रही थी सहर कारिकरिम के द्वारा आपको 92.7 बिग एफम के द्वारा साब्ताइक राशीपल का ब्योरा फिर मिलूंगी इसी तरह साब्ताइक रा यानि कामी निखना के साथ